Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. आज हम स्टडी करने जा रहे हैं comparison between monopoly and perfect competition के बारे में। क्या-क्या इनमें डिफरेंस देखने को मिल जाता है। जो आपका बेसिक है वो तो अभी आपको क्लियर हो ही गया होगा कि Perfect Competition क्या होता है, Monopoly क्या होता है, Perfect Competition में आपकी कर्व्स कैसे बनती है और Monopoly में कैसे बनती है। तो इसी को बेस मानते हुए अब हम इसका comparison करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप मेरा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर हर एक वीडियो की पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगी। साथ ही में Facebook पेज को भी लाइक कर दीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। शुरू करते हैं आज की वीडियो को। जो सबसे पहला जो आपका comparison है वो है गोल ऑफ the firm. हम अगर बात करें Perfect Competition की या फिर Monopoly की, तो जो इनका गोल होता है वो बिल्कुल सेम होता है, लेकिन गोल को अचीव करने का जो तरीका होता है वो दोनों फर्म्स का क्या होता है, अलग-अलग होता है। सो, पहला comparison है आपका goal of the firm. A firm objective whether operating under perfect competition और monopoly is to earn maximum profit. जो firm का ऑब्जेक्टिव होता है वो क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा Profit गेन करना, भले हम Monopoly की बात करें या फिर हम लोग Perfect Competition की बात करें। In perfect competition he has to sell output at market price. लेकिन क्या होता है, भले वो क्या है Perfect Competition में हम ज़्यादा से ज़्यादा Profit कमाना चाहते हैं, लेकिन हमें अब पता ही है कि जो इंडस्ट्री ने Price हमको डिटरमिन करके दे दिया, एक firm को वही Price पे क्या है अपनी आउटपुट को बेचना पड़ेगा। तो उसका जो Price होता है Perfect Competition में वो क्या है पीछे से ही डिस्कस होकर आता है, तो उसको वो आउटपुट है अपनी जो वो मार्केट Price पर ही बेचनी पड़ती है। लेकिन Monopoly में ऐसा नहीं होता है। Monopoly में एक firm क्या होता है, उसके पास Monopoly पावर जितनी ज़्यादा होगी, जो हमने प्रीवियस वीडियो में ही कवर किया है, जितनी ज़्यादा उसके पास Monopoly पावर होगी उतना ही वो Price को क्या है ज़्यादा रख सकता है, अपने अकॉर्डिंग, अ, Profit को गेन कर सकता है। जैसे कि हमने बेन्स मेथड देखा था, लर्नर्स का मेजर देखा था, तो इस अकॉर्डिंग जो Monopoly की पावर है वो डिफरेंट डिफरेंट होती रहती है, उस अकॉर्डिंगली वो Price को फिक्स करते रहते हैं। तो जो गोल होता है firm का वो दोनों का सेम है, लेकिन उसका क्या है Price को डिटर्मिन करने के जो तरीके हैं वो अलग-अलग होते हैं। ये आपका पहला डिफरेंस है। लेकिन a firm that aims at maximising profit is called rational firm. एक जो firm है जिसका एम क्या होता है ज़्यादा से ज़्यादा Profit गेन करना, उस firm को हम लोग क्या नाम देते हैं, रैशनल firm का नाम देते हैं। मतलब एक समझदारी का जो तरीका है, एक समझदार firm है जो अपना Profit क्या है मैक्सिमाइज करना चाहती है। सेकंड आपके डिफरेंस है अजम्पशन रिगार्डिंग Production. Production के रिगार्डिंग कुछ अजम्पशंस ली जाती है। Under perfect competition it is assume that all firm produce और sell homogeneous product. Perfect competition में क्या था कि एक जैसे सेम प्रोडक्ट को ही क्या किया जाता है, सेल किया जाता है, फर्म्स उनको प्रोड्यूस करती है, आगे सेल करती है। होमोजीनियस प्रोडक्ट की यहाँ पर बात की गई है, सारी के सारे जो फर्म्स हैं वो एक जैसा प्रोडक्ट ही सेल कर रही है, उसको प्रोड्यूस कर रही है। लेकिन Monopoly में क्या है, मे और may not produce homogeneous product, कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती है। इसमें डिफ्रेंशिएटेड प्रोडक्ट भी आपको देखने को मिल जाते हैं।
Therefore monopoly में हम लोग ये नहीं लेकर चले कि सिर्फ और सिर्फ वो होमोजीनियस प्रोडक्ट को ही सेल करेगी, इसमें कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती है। In case of monopoly another main assumption is that entire supply is made by one firm only. Monopoly में हमने क्या एक देखा था, monopoly की अगर हम लोग बात करें तो monopoly में firm और इंडस्ट्री में कोई फ़र्क नहीं होता है। क्यों? क्योंकि एक firm, क्योंकि monopoly क्या है, वन सिंगल सेलर जो कि बहुत सारे buyers को अपना प्रोडक्ट सेल कर रहा है। तो अगर है ही एक सेलर या एक के अंडर ही है सारा कुछ, तो उसी को मैं इंडस्ट्री कहूँगी, उसी को मैं firm कहूँगी। इसका मतलब क्या है कि monopoly की कंडीशन में जो एक मेन अजम्पशन होती है कि सारी की सप्लाई, सारी ही सारी सप्लाई, इंटायर सप्लाई वो एक firm ही कर सकती है। हम उसको इंडस्ट्री भी कह सकते हैं और firm भी कह सकते हैं। वो इंटायरली एक ही firm के अंडर होती है। आगे डिस्कस करते हैं assumption regarding number of sellers and buyers. Perfect competition में क्या था, large number of buyers and large number of sellers, और वो क्या बेच रहे हैं, होमोजीनियस प्रोडक्ट को सेल करते हैं। No seller by changing his supply and no buyer by changing his demand can influence the price. अगर मैं कोई चीज़ सेलर से नहीं खरीदने जाती हूँ तो उससे उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। बहुत सारे buyers हैं, बहुत सारे sellers हैं, और सेलर को भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला कि हम उससे चीज़ें खरीदें या ना खरीदें, ना ही मुझे फ़र्क पड़ने वाला है। मैं उससे नहीं खरीद के दूसरी firm के पास चली जाऊंगी, दूसरी मार्केट के पास चली जाऊंगी सेल करने के लिए, सॉरी बाय करने के लिए। तो ना ही सेलर को कोई फ़र्क पड़ेगा, ना ही बायर को कोई फ़र्क पड़ेगा बाय चेंजिंग his demand और by changing his supply. So under perfect competition a group of firms producing homogeneous product. Perfect competition में हम लोग क्या देखते थे, एक अगर ग्रुप बना दिया जाए फर्म्स का जो कि होमोजीनियस प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, इंडस्ट्री का नाम देते हैं। ये हमने बात की है Perfect competition की। लेकिन ऑन the contrary monopoly में क्या होता है, monopoly में there is only one seller. ये डिफरेंस है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। Monopoly इसका मतलब one seller, so and large number of buyers. Buyers बहुत सारे होते हैं लेकिन सेलर सिंगल होता है। Firm is also an industry, जो मैंने आपको बता ही दिया, firm को इंडस्ट्री कह लो, इंडस्ट्री को firm कह लो, बात एक ही है। The monopolist has full control over the entire supply of the product. कितनी सप्लाई मार्केट में करनी है, monopoly का उस पर क्या है, पूरा का पूरा पावर होती है, अधिकार होता है। सो monopoly पर ही निर्भर करता है, पूरा का पूरा उस पर कंट्रोल होता है। लेकिन Perfect competition में ऐसा बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता है। अब नेक्स्ट डिफरेंस की बात कर लेते हैं, assumption regarding entry. Enter कौन कौन कर सकता है अब आपके मार्केट में, firm में। Under perfect competition there is no restriction. Perfect competition में कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं देखने को मिलेगी।
No restriction on the entry of new firms into and exit of old firms from the industry. कोई भी firm एंटर कर सकती है किसी भी टाइम ऑफ पीरियड में और कोई भी firm इंडस्ट्री को लीव करके जा सकती है। इसमें कोई भी आपको रिस्ट्रिक्शन देखने को नहीं मिलेगी। हाउएवर this entry और exit it not so simple. ये लेकिन short run period of time में कहते हैं जो entry and exit है इतनी सिंपल नहीं होती है, लेकिन long run period of time में बहुत लंबा पीरियड ऑफ टाइम होता है, उसमें ये चीज़ क्या होती है, पॉसिबल हो सकती है। Monopoly की अगर बात करें तो Monopoly में मैंने आपको बताया था एक जो सेलर है वो इतना ज़्यादा पावरफुल होता है कि वो अपना कॉम्पिटिटर चाहता ही नहीं है। वो बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस लगा देता है अपने कॉम्पिटिटर पर ताकि ये जो कॉम्पिटिटर है वो एंटर ही ना कर पाए firm में। तो इस वजह से Monopoly में क्या होता है, there is restriction on the entry of new firms because of monopoly situation. No new firm can enter the industry और मार्केट। Monopoly एक के अंडर ही कंट्रोल होने की वजह से कोई भी नई firm या इंडस्ट्री मार्केट में एंटर नहीं कर सकती है। अगर एंटर वो करना भी चाहे तो Monopoly जो कंडीशन है, मोनोपोलिस्ट इतनी सारी उस पर रिस्ट्रिक्शंस लगा देता है क्योंकि उसके अधीन होता है सारा कुछ। कई बार गवर्नमेंट भी उसके क्या है, हेल्प करती है इन सब चीज़ों के लिए, तो उसको बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस लगा देता है। नेक्स्ट है comparison रिगार्डिंग Profit. Profit के रिगार्डिंग comparison है, in the short run a firm whether operating under perfect competition और monopoly may earn super normal profit, जो हमने देखा ही है डिटर्मिनेशन में। तो Perfect Competition या Monopoly की बात करें short run period of time में, ये क्या है, सुपर नॉर्मल Profit भी कमा सकते हैं, नॉर्मल भी, और इनको लॉस भी हो सकता है। लेकिन long run period of time में क्या था, Perfect Competition को सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल Profit मिलते हैं, लेकिन Monopoly को क्या मिलते हैं, सुपर नॉर्मल Profit मिलते हैं। ये भी इनका बहुत बड़ा क्या है, डिफरेंस हो जाता है। Monopoly में लॉन्ग रन में सुपर नॉर्मल Profit मिलेंगे और Perfect Competition को लॉन्ग रन में सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल Profit ही मिलेंगे। तो ये इनका comparison यहाँ पे Profit के रिगार्डिंग देखने को मिल जाता है। Implications regarding shape of demand curve. Demand curve की शेप कैसी होती है, ये भी डिफरेंट होती है दोनों की दोनों कंडीशन में। अंडर Perfect Competition, क्योंकि लार्ज नंबर ऑफ फर्म्स हैं और होमोजीनियस प्रोडक्ट बेच रही है, तो डिमांड जो Curve होती है परफेक्टली इलास्टिक होती है। मैंने आपको बताया था इलास्टिक का मतलब क्या है, लचक है। मेरी डिमांड कुछ भी हो सकती है, अगर कोई firm Price को बढ़ाती है मैं किसी और दुकान से जाके खरीद सकती हूँ, मेरे पास फ़ायदा है, तो इसका मतलब डिमांड में क्या है, इलास्टिसिटी है। लेकिन Monopoly में क्या होता है, Monopoly में डाउनवर्ड स्लोपिंग होती है आपकी एवरेज रेवेन्यू और मार्जिनल रेवेन्यू को। पहले हम बना लेते हैं Perfect Competition में आपको कैसे देखने को मिलेगी। एक्स एक्सिस पे आउटपुट लेना है, वाई एक्सिस पे आपको रेवेन्यू लेना है, क्योंकि रेवेन्यू Curve ही हमने यहाँ पे बनानी है। ये बनती है horizontal to the X axis, क्योंकि यहाँ पे एवरेज रेवेन्यू और मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल रहते हैं। ये आपका Price हो जाता है। डिमांड बिल्कुल पूरी की पूरी क्या है, इलास्टिक है।
ये आपका जो आपकी इलास्टिसिटी शो करवा रहा है आउटपुट, आप लोग कुछ भी ले रहे हो Price फिक्स रख के। यहाँ पे एक आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन इसीलिए बनाई जाती है Perfect Competition के अंडर, क्योंकि डिमांड आपकी परफेक्टली इलास्टिक होती है, एक पर्सन की डिमांड कुछ भी हो सकती है। लेकिन आपके Monopoly में क्या होता है, ये दोनों के दोनों कर्व्स जो बनेंगे आपकी डाउनवर्ड स्लोपिंग बनेंगी। सारे के सारे जो हमने कर्व्स डिस्कस कर ही रखी है, तो आपको बहुत ईजी हो जाएगा अब समझना। ये आपके ऊपर एवरेज रेवेन्यू Curve और नीचे आपकी क्या आती है, मार्जिनल रेवेन्यू Curve. आउटपुट लेना है, वाई एक्सिस पे आपको रेवेन्यू लेना है। तो ये रेवेन्यू Curve है under monopoly. Under monopoly average revenue curve slopes downward, ये डाउनवर्ड स्लोपिंग करेगी। In this case average revenue marginal revenue curves क्या होगी, एक दूसरे से अलग होंगी। लेकिन Perfect Competition में तो सेम थी क्योंकि उसमें एवरेज रेवेन्यू मार्जिनल रेवेन्यू के इक्वल होता है। Marginal revenue curve not only slopes downward but it is below average revenue. जो हमने टेबल से रेवेन्यू चैप्टर में डिस्कस भी किया था कि जो अगर फॉल की बात करें तो मार्जिनल रेवेन्यू ज़्यादा फॉल करता है एवरेज रेवेन्यू से। अगर इसके बढ़ने की बात करें, जो हमने इंक्रीजिंग कॉस्ट में देखा था Monopoly चैप्टर में, तो ये बढ़ता भी बहुत ज़्यादा है एवरेज रेवेन्यू से। ये आपको टेबल से आपको डिस्कस करवाया हुआ है। तो इसी वजह से आपकी जो ये कर्व्स है वो इस तरीके की बन जाएँगी। नेक्स्ट है implication regarding decisions. Decision power कैसी होती है परफेक्ट में और Monopoly में। Under perfect competition a firm can take decision only in respect of the quantity to be produce. Firm सिर्फ और सिर्फ क्या है, कितनी क्वांटिटी प्रोड्यूस करनी चाहिए firm को, सिर्फ उसी तरीके से वो क्या है डिसीजन ले सकता है, क्योंकि Price जो है वो तो डिटर्मिन करना ही इंडस्ट्री ने है, तो Price का वो डिसीजन नहीं ले सकता। It can at the best decide as to how much to produce at the price determined by the industry. बस वो इतना डिस्कस कर सकता है, इतना डिसीजन ले सकता है कि कितनी उसको आउटपुट को प्रोड्यूस करना है जो Price उस क्या है इंडस्ट्री के द्वारा डिटर्मिन होकर आ चुका है, इक्विलिब्रियम Price जो डिटर्मिन होकर आ चुका है। A firm need not incur any selling cost. मतलब क्या है, सेलिंग कॉस्ट firm कोई लगाए ही लगाएगी ही नहीं, सारी तो firm एक जैसा प्रोडक्ट बेच रही है, सभी को एक ही Price लेना है, तो एडवर्टाइजमेंट किस तरीके से की जाए, तो इसमें हम लोग जो एडवर्टाइजमेंट का खर्चा होता है वो नहीं इंक्लूड करते हैं। ऑन द अदर हैंड लेकिन मोनोपोलिस्ट की बात करें, वो क्या करता है, आउटपुट को भी डिटरमिन करता है, साथ ही में Price को भी डिटरमिन करता है। It is so because when one of these two factors is determined, the other is also automatically determined. Monopoly में आपने देखा होगा कि जब मैंने Price को डिटरमिन करना सिखाया है, वैसे ही नीचे आपकी आउटपुट खुद से ही डिटरमिन हो जाती है। एक आपने चीज़ निकाल ली, दूसरी अपने आप क्या है निकल जाती है। A monopolist has to spend a good deal. अब Monopoly को क्या है रिसर्च पे, डेवलपमेंट पे बहुत ज़्यादा क्या है खर्चा करना पड़ता है।
क्योंकि इसमें होमोजीनियस प्रोडक्ट हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। If he fears the entry of potential competitor, अगर, अगर उसको डर है कि कोई अच्छे से कॉम्पिटिटर्स उसके अगेंस्ट आ रहे हैं, मार्केट में आ रहे हैं, तो वो क्या कर सकता है, सेलिंग कॉस्ट भी लगा सकता है, एडवर्टाइजमेंट कर सकता है अपने प्रोडक्ट की कि ये प्रोडक्ट उन प्रोडक्ट से ज़्यादा अच्छा है तो मेरे से ही आप लोग खरीदें। तो इसका मतलब Monopoly में डिसीजन रिगार्डिंग क्या होते हैं, अलग-अलग होते हैं Perfect Competition से। परफेक्ट में सम सिर्फ और सिर्फ हम क्वांटिटी टू बी प्रोड्यूस का ही डिसीजन ले सकते हैं, Monopoly में हम दोनों का ही डिसीजन ले सकते हैं। साथ ही में इसमें क्या होता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट की कॉस्ट भी इंक्लूड होती है और एडवर्टाइजमेंट कॉस्ट भी इंक्लूड की जाती है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं comparison रिगार्डिंग Price. अगर Price के रिगार्डिंग आपने किसी comparison करना है तो क्या होगा कि in the long run price under monopoly is higher than the price under perfect competition. Monopoly में क्या होता है, क्योंकि एक ही के पास क्या होता है, सारी की सारी पावर होती है, तो वो Price ज़्यादातर हायर ही रखते हैं Perfect Competition से। ये इसलिए होता है क्योंकि in the long run equilibrium of firm under perfect competition जो आपका Price है वो इक्वल किसके हो जाता है, लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट के। कम से कम मतलब कॉस्ट पे आपका जो Price उसके इक्वल रहता है। मैं आपको Curve से समझा देती हूँ कि कैसे आपकी इसकी Curve बनेगी। ये है आपका सिस्टम। तो इसमें मैं पहले क्या बनाने जा रही हूँ कि Perfect Competition की आपकी पहले तो एवरेज रेवेन्यू मार्जिनल रेवेन्यू की Curve ही ऐसे बनेगी, ये बनेगी, ये बनी आपकी average revenue is equal to marginal revenue. ये होती है आपकी Perfect Competition की Curve. Monopoly की बात करें तो ये ऐसे बनती है, डाउनवर्ड स्लोपिंग बनती है। ये आपकी क्या आ जाएगी, एवरेज रेवेन्यू, और ये आ जाएगी मार्जिनल रेवेन्यू। अब एमसी बनाना है क्योंकि इक्विलिब्रियम पॉइंट आप लोगों ने ढूंढना है। ये बन गई मेरी मार्जिनल कॉस्ट, ये दोनों में ही सेम रहती है, लेकिन जहाँ पे तो ये टच कर रही है इस पॉइंट पे आप लोग देखो, ये Perfect Competition का इक्विलिब्रियम पॉइंट होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, average revenue, marginal revenue, marginal cost सारा कुछ सेम रहता है। तो इसका मतलब इसमें हम लोग इतनी आउटपुट को प्रोड्यूस करवा रहे हैं। मानकर चलो कि यहाँ पर मैंने ओ एन आउटपुट को प्रोड्यूस करवा लिया है, ये मेरी आउटपुट है अंडर Perfect Competition. लेकिन अगर Monopoly की बात करें तो Monopoly में हम लोग क्या ऐसी कंडीशन ढूंढते थे, where M C is equal to M R, तो ये वाला पॉइंट नहीं आ जाएगा, M R is equal to M C वाला, तो इसका मतलब इसका इक्विलिब्रियम पॉइंट ये निकलेगा। यहाँ पर मैं बी डाल देती हूँ, इसका ई, ई पॉइंट निकलेगा। तो इसका मतलब इतनी आउटपुट प्रोड्यूस कर रहा है मोनोपोलिस्ट, और Price कितना ले रहा है बच्चे, ये वाला थोड़ा सा इसके ऊपर आ जाएगा Price आपका, ये आप ध्यान दे लेना, पी वन है ये पी टू है, ये ऊपर वाला Price किसका है, मोनोपोलिस्ट का है, ये आपका ए है। इतना Price लेकर मोनोपोलिस्ट क्या है, प्रोड्यूस कितना करवा रहा है, ओ एम आउटपुट को। इसका मतलब Price मोनोपोलिस्ट ज़्यादा ले रहा है, Production कम करवा रहा है, अपनी आउटपुट को रिड्यूस करवा रहा है ना बच्चे, वो ओ ओ एन से ओ एम प्रोड्यूस करवा रहा है और Price को कर दिया हमने ओ पी टू से ओ पी वन, Price भी ज़्यादा ले रहा है। इसका मतलब under monopoly output reduced and prices increased. Monopoly price higher होता है हमेशा मिनिमम एवरेज कॉस्ट से। अब जो आपकी एवरेज कॉस्ट है वो भी बना लेते हैं, कैसे बनेगी, यहाँ से ये तो निकल गई, ये हमने बिल्कुल इसके मिनिमम पॉइंट तक ही बनानी है, sorry super normal profit show करना है, ये इस तरीके से जाएगी, इसको टच करते हैं क्योंकि मिनिमम से आपने निकालनी है, ये इसकी एवरेज कॉस्ट है। इसको बनाने की ज़रूरत पड़ेगी भी नहीं भी कि आप लोग ध्यान दे सकते हैं। एवरेज कॉस्ट आपको बस मिनिमम पॉइंट शो करवाने के लिए ही बनानी है, बाकी Price वाला और आउटपुट वाला कंडीशन आपका एवरेज कॉस्ट को ना लेते हुए भी आप लोग शो करवा सकते हो। तो एवरेज कॉस्ट वाली ये मिनिमम से कट कर कर जाएगी अगर हम Perfect competition की बात करें, लेकिन Monopoly में ज़रूरी नहीं होता है क्योंकि ये minimum long run average cost से कट करके जाए या ना करके जाए। With the view to earning super normal profit, monopolist क्या करेगा, इक्विलिब्रियम पॉइंट पर आने के लिए अपनी एवरेज कॉस्ट के मिनिमम पॉइंट से अटेन नहीं करेगा। ठीक है, a monopolist seeks to attain equilibrium before reaching minimum average cost. Average cost के मिनिमम पॉइंट से आने से पहले ही इसका इक्विलिब्रियम बन जाएगा, जो आप देख ही पा रहे हो, पहले ही उसका इक्विलिब्रियम बन गया ना यहाँ पर, और ये एवरेज कॉस्ट का मिनिमम पॉइंट आने से पहले का इक्विलिब्रियम है। सो ये आप उसमें चीज़ को एक्सप्लेन कर सकते हो। ये था आपका कि Price इसमें ज़्यादा होगा, आउटपुट कम होगी Monopoly में, लेकिन Perfect Competition में Price कम रखा जाता है और आउटपुट को बढ़ाया जाता है। अब नेक्स्ट डिस्कस करते हैं comparison रिगार्डिंग आउटपुट। अब ये भी comparison वैसे एक ही Curve में शो हो चुका है, Price का comparison और आउटपुट का, सेम टू सेम Curve यहाँ पे बनेगी। आपको दोबारा से बना देती हूँ ताकि और भी क्लियर हो जाएगा। ये रही आपकी Perfect Competition की, ये पी टू ले लो, average revenue equal to marginal revenue, ये हो गया। ये Monopoly की बना दी, मार्जिनल रेवेन्यू नीचे और एवरेज रेवेन्यू ऊपर, ये बन गई। इक्विलिब्रियम पॉइंट इसका क्या आएगा, ये हम कट करवा दिए एमसी को, इसका इक्विलिब्रियम पॉइंट ये आएगा। ये रही आउटपुट, Perfect Competition की कितनी आउटपुट थी, ओ एन, और जहाँ से ये इसको कट कर रहा है ई पॉइंट, ये ऊपर ले जाओ, ये तो बिल्कुल उसके बराबर आ गया ना, ये थोड़ा सा ऐसे बनेगा, ऊपर ले जाओ ये आएगी, थोड़ा सा ऊपर आ जाएगी, ये पी वन बनेगा। ठीक है, तो ये आपकी एवरेज कॉस्ट है, कहीं से भी निकाल दो, मतलब आउटपुट का आप लोग डिफरेंस शो करवाना है ना, तो आउटपुट आप लोग देख सकते हो। In the case of long run equilibrium output of a firm under perfect competition में आउटपुट क्या है, ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही है। इसमें सारा कुछ क्या हो जाता है, इक्वल हो जाता है, M C is equal to M R, A R is equal to A C, सारा कुछ इक्वल होता है इस पॉइंट पर आते हुए। ये जो बी पॉइंट है, अंडर क्या है, perfect competition output O N produce हो रही है, लेकिन Monopoly में आउटपुट ओ एम प्रोड्यूस हो रही है जो कि लेस है। तो under monopoly equilibrium price is more and output is less than perfect competition equilibrium. Same की सेम वही Curve बनेगी। वो comparison था रिगार्डिंग Price और ये है comparison रिगार्डिंग आउटपुट। अब नेक्स्ट है Utilisation of resources. Resources की utilisation. A firm under perfect competition makes optimum use of available resources. अगर हम लोग firm बात करें Perfect Competition के अंडर, तो वो क्या करती है, रिसोर्सेज का अच्छे से यूटिलाइजेशन करती है। Firm produce optimum level of output, और firm क्या है, अच्छे से आउटपुट को ऑप्टिमम लेवल ऑफ आउटपुट जो हमने देख ही लिया है, ज़्यादा प्रोड्यूस करवा रही थी आउटपुट, ऑप्टिमम लेवल प्रोड्यूस करवाती है और फैक्टर्स को अच्छे तरीके से क्या करती है, प्रॉपर उसका यूटिलाइज करती है, प्रॉपर रिवार्ड भी मिलता है उसको फैक्टर्स ऑफ Production का on account of perfect mobility, क्योंकि हम लोग एक से दूसरी जगह मोबाइल है, फैक्टर्स ऑफ Production एक से दूसरी जगह बेच सकते हैं। लेकिन कॉन्ट्रेरी में Monopoly की अगर बात करें, Monopoly का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा Profit कमाना। और ये ऑब्जेक्टिव वो अचीव कैसे करता है, Price को ज़्यादा रख के आउटपुट को रिड्यूस करवा के। Since the output is deliberately restricted होती है Monopoly में, there is no full utilisation of available resources. जितने उसके पास रिसोर्सेज होते हैं उसका वो अच्छे से यूटिलाइज ही नहीं करता, जिस वजह से आउटपुट वो क्या करता है, कम प्रोड्यूस करता है, Price वो ज़्यादा रख लेता है चीज़ों का। लेकिन Perfect Competition में इसके बिल्कुल क्या है, उल्टा है। तो ये आपके होते हैं comparison regarding perfect competition and monopoly, जो कि बहुत ही सिंपल है, बहुत ही बेसिक है। तो इस चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। आगे हम लोग Monopoly का नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, Price डिस्क्रिमिनेशन या फिर डिस्क्रिमिनेटिंग Monopoly, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट आपका टॉपिक है। अलग-अलग उसके डिग्रीज देखेंगे डिस्क्रिमिनेशन की। I hope आपको ये लेक्चर पूरे अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। कोई भी डाउट हुआ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, like share and comment and press the bell icon, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.